हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। eduteria का current affairs डिस्कस कर रहे हैं, क्या क्या कर चुके हैं पहले वो मैं बता दूं। eduteria की जो सबसे नई वाली मैगजीन आई है, इंग्लिश में हम लोग डिस्कस करें, जिसमें फर्स्ट मार्च 2021 से फर्स्ट अप्रैल 2022 तक है। तो आने वाले एग्जाम जो कि बीपीएससी, उसके अलावा UPPCS का एग्ज़ाम जो आने वाला है और बहुत सारे एसएससी सीजीएल का जो एग्ज़ाम अभी चल रहा है, इन सब एग्ज़ामों में ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट मैगजीन है। ये काफ़ी अच्छे से अरेंज होता है। इसमें कुछ national, international, economic, science and tech, defence, ये सब का अलग अलग चैप्टर होता है। तो यहाँ पे देखो हम लोग काफ़ी अच्छे से करा रहे हैं। ये मैगजीन आई शुरुआत कब से हुई? ये शुरुआत हुई जनवरी, उससे ही पहले, लेकिन हम कब से करवा रहे हैं? जनवरी 2021 से। तो जो पहले मैगजीन आई थी जनवरी से अगस्त तक का है। देखो तो हम लोग पहले नेशनल current affairs कराए थे जनवरी से अगस्त। उसके बाद जो अगली मैगजीन आई उससे हम लोग सिर्फ कुछ चीज़ें छाटे, कुछ चीज़ को लिए जो अगस्त सितंबर अक्टूबर का न्यूज़ था। उसके बाद अगला मैगजीन आया, उससे हम सिर्फ नवंबर दिसंबर का लिए। अगला मैगजीन आया, उससे हम जनवरी फरवरी मार्च के लिए। तो नेशनल अभी तक पूरा हो गया है 2021 जनवरी से लेके 2022 मार्च तक, पूरा मार्च। तो इसमें आपको जितना करना है, जितना आपको करना है बस उतना कर लिए, जितने महीने का करना है आपको काफ़ी अच्छे से अरेंज किया हुआ है, ठीक है। सेम इसी तरह इंटरनेशनल हम सारा कर चुके हैं, इकॉनमिक हम सारा कर चुके हैं। अभी हम साइंस एंड टेक और डिफेंस डिस्कस करेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे ये जो नया वाला वीडियो आ जाएगा ना, वो यहाँ पे आ जाएगा। देखो पहले हमने साइंस एंड टेक किया दो वीडियो में शुरुआत के आ, सात महीनों का, उसके बाद अगस्त सितंबर अक्टूबर का इसमें वीडियो है, नवंबर दिसंबर का इस वीडियो में। इसके बाद एक प्लेलिस्ट, एक वीडियो आएगा जिसमें हम जनवरी फरवरी मार्च का एक वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नंबर तो आपको पता ही है, कोई भी डाउट हो, कोई भी कोर्स से रिलेटेड पूछना हो, जो डिस्क्रिप्शन में कोर्स दिया है तो इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। चलिए, हमारे प्रेसिडेंट साहब है रामनाथ कोविंद जी, इन्होंने एक ऑनर दिया है। ऑनर का नाम है प्रेसिडेंट्स कलर ऑनर। ये ऑनर कब दिया जाता है? ये किसी इंस्टीट्यूशन को दिया जाता है, मतलब कि किसी हाईएस्ट ऑनर है जो किसी मिलिट्री यूनिट को दिया जाता है। तो किसको दिया गया? आईएनएस वालसुरा को दिया गया। ये क्या है? एक टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूशन है इंडियन नेवी की। सिंपल है, नेवी का टेक्नोलॉजिकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन है, जिसने इतना अच्छा काम किया कि इसको प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड मिला। तो सिंपल पूछा जा सकता है कि इस बार प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड किनको मिला? आईएनएस वालसुरा को मिला।
उसके अलावा हमारे पास तीन नेवल कमांड है, हमें पता है तीन नेवल कमांड है। एक वेस्टर्न जिसका हेडक्वार्टर है मुंबई, सदर्न जिसका हेडक्वार्टर है कोची, ईस्टर्न जिसका हेडक्वार्टर है विशाखापट्टनम। तो जो वेस्टर्न नेवल कमांड जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, इससे रिलेटेड दो न्यूज आए हैं। एक तो न्यूज ये है प्रस्थान। प्रस्थान क्या है, यहाँ पे ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज हुआ, ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज हुआ, इसका क्या नाम है, प्रस्थान। लेकिन लेकिन एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज भी हुआ, ध्यान दें यहाँ पे बस क्या है, ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज, लेकिन एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुआ जिसमें हमारे नेवी आए, हमारे आर्मी आए, हमारे एयरफोर्स आए, हमारे जो कोस्ट गार्ड है वो आए, सब मिलके एक ज्वाइंट एक्सरसाइज किया जिसका नाम उन्होंने क्या रखा, उसका नाम रखा पश्चिम लहर। पश्चिम लहर, समझ में आया ना। तो पश्चिम लहर अलग चीज है, प्रस्थान अलग चीज है, दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। प्रस्थान क्या है कि ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज हुआ बस, लेकिन ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज क्या हुआ, पश्चिम लहर ना के नाम से, लेकिन दोनों कहाँ पर हुआ, वेस्टर्न नेवल कमांड के पास। नाटो जो मेंबर्स है, नॉन, आप, आपको पता ना, हमने देखा कि कोलंबिया को नॉन नाटो अलायंस का दर्जा मिला है, ये अभी अभी हमने पिछले वीडियो में देखा। तो यहाँ पे एक और है, नाटो मेंबर्स ने एक एक्सरसाइज किया जिसका नाम रखा कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 मिलिट्री एक्सरसाइज है। कहाँ पे हुआ, नॉर्वे में। सिंपल पूछेगा कि कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 एक मिलिट्री एक्सरसाइज है, किससे रिलेटेड है, तो नाटो के मेंबर से रिलेटेड है। हुआ कहाँ पे, अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो नॉर्वे में। देखो ये एक सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, मतलब ये सैटेलाइट को ये लॉन्च करता है। कई टाइप के हैं, S S S S S L V, उसके बाद P S L V, G S L V. S S S L V का फुल फॉर्म होता है स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये कहाँ तक, लोअर अर्थ ऑर्बिट और मिडिल अर्थ ऑर्बिट तक पहुंचाता है। अगर लोअर पे पहुंचाना है तो ज़्यादा वजन का पहुंचा देता है, अगर इससे ऊपर पहुंचाना हो मिडिल पे तो थोड़ा कम वजन का पहुंचाता है। ये तीन स्टेजेस में काम करता है, ये बात याद रखें, थ्री स्टेजेस में फ्यूल वाला सिस्टम होता है। तो इसरो ने अभी अभी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है solid fuel based booster stage को। सिंपल सिंपल बूस्टर स्टेज किस फ्यूल से चलता है, लिक्विड या सॉलिड? सॉलिड फ्यूल से। और ये एक स्टेज है एस एस एल वी का, और इसको कहाँ से किया गया है test fire, Satish Dhawan centre, जो कि श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। नेक्स्ट, नासा ने अभी सक्सेसफुली लॉन्च किया है एक नेक्स्ट जनरेशन वेदर सैटेलाइट जिसका नाम है गोज टी। गोज टी। अब हम दो सुपर कंप्यूटर के बारे में डिस्कस करते हैं। एक है प्रवाह, प्रवाह यानी परम प्रवाह, और सॉरी प्रवाह नहीं, प्रवेग, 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 प्रवेग और परम गंगा। परम गंगा कहाँ पे? आईआईटी रुड़की में। और परम जो प्रवाग है, परम प्रवाग, ये है आईआईएससी में, ठीक है ना, क्लियर। अब क्वेश्चन होता है इंडिया का सबसे फास्टेस्ट कंप्यूटर कौन है? सुपर कंप्यूटर, ये है परम सिद्धि, परम सिद्धि, परम सिद्धि, परम गंगा, परम प्रवाह, ठीक है। इसको बनाया किसने? सी डैक ने बनाया, centre for development of advance computing. उसके अलावा इंडिया का पहला indigenous flying trainer, flying trainer Hansa NG, ये किसके द्वारा डेवलप किया गया? C S I R N A L के द्वारा, और इन्होंने कंडक्ट किया सी ट्रायल इन पुडुचेरी। और इससे क्या हो जाता है, ये हंसा एनजी है ना, इससे जो ट्रेनिंग व्रेनिंग के लिए जो पायलट का ट्रेनिंग वगैरह करना होता है ना, वो करता है, करवाता है यही। चलिए, ईरान ने अभी सक्सेसफुली लॉन्च किया है सेकेंड इंडिजिनसली अपने उनके देश में बना है एक मिलिट्री सैटेलाइट है जिसका नाम है नूर टू। कहाँ पे रहेगा? लो अर्थ ऑर्बिट में, ठीक है। उसके अलावा इसरो ने जो चंद्रयान टू को छोड़ा था उसमें अभी ऑर्बिट करे, हमने तो लैंडिंग और रोविंग वाला कह रहे थे कि लैंड भी करेगा रोवर भी होगा, ये नहीं हुआ था एक्चुअली, लेकिन ऑर्बिट तो अभी भी कर रही है। तो ऑर्बिट करने के फलस्वरूप उसने ऑर्गन फोर्टी को डिस्कवर किया कि भाई ऑर्गन फोर्टी मिल रहा है कहाँ पे? मून पे। और ये मून के कहाँ? मून के आउटर एटमॉस्फेयर में मिल रहा है। एक बहुत अच्छा चीज़ है क्योंकि अर्थ का सबसे डीपेस्ट पॉइंट कौन है हमें पता है, मरियाना ट्रेंच। अब चाइना ने क्या किया, चाइना का एक अनमैन्ड सबमरीन यहाँ पे पहुंच गया, एकदम बॉटम पे पहुंच गया, एक नया रिकॉर्ड बनाया है कि अर्थ के डीपेस्ट पॉइंट पे पहुंचा है। क्या नाम है उसका? हैदू वन। ये नहीं पूछा है कि हैदू वन अभी डीपेस्ट पॉइंट पे कोई पहुंचा है मरियाना ट्रेंच पे, किसी देश का अनमैन्ड सबमरीन, कौन सा, कौन सा, किस देश का है वो, क्लियर। उसके अलावा दो प्रोजेक्ट के बारे में देख लीजिए, एक है प्रोजेक्ट 75 और एक है project OPV, offshore patrol vehicle, offshore patrol vehicle OPV project, और एक है प्रोजेक्ट 75। प्रोजेक्ट 75 के थ्रू हम क्या बना रहे हैं? स्कॉर्पियन सबमरीन बना रहे हैं, स्कॉर्पियन सबमरीन। ओपीवी प्रोजेक्ट के तहत हम कोस्ट गार्ड के लिए ऑफशोर पेट्रोल व्हीकल बना रहे हैं, ऑफशोर, ठीक है ना, पेट्रोल व्हीकल। ये दोनों चीज याद रखिए।
अब प्रोजेक्ट 75 हम किसके किसके साथ मिलके बना रहे हैं? फ्रांस के साथ मिलके बना रहे हैं। कितना? सिक्स स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन बनाना है। इसमें से पांचवा बन के तैयार हो गया। पहला इसका सी ट्रायल शुरू हो रहा है जिसका नाम है वजीर। बहुत है छेक में, आ, ये लेटेस्ट याद रखना, नहीं तो मन होगा तो पहला चार भी याद कर लेना। और यहाँ पे वर्ड देखना, ICGS Saksham, Indian coast guard service Saksham, ये किसने पहुंचा है, बना कौन रहा है? गोवा, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड। ये किसको दे रहा है? इंडियन कोस्ट गार्ड को दे रहा है, ठीक है ना। गोवा ने शिपयार्ड लिमिटेड ने साइन किया था हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ कि सर हम आपको पांच देंगे, तो ये पांचवा दे रहा है, ठीक है ना। पांचवा का क्या नाम है? आईसीजीएस सक्षम। और इसका क्या नाम है? वजीर। वजीर आपको लगेगा कि कोई आ, आ, आपको सिंपल पूछे वजीर क्या है तो आपको लगेगा कुछ पाकिस्तान या किसी और देश का नाम है, लेकिन नहीं, इनका नाम है। जो स्कॉर्पियन सबमरीन है उसमें से पांचवा का नाम है। अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है आ, आ, इसका इसरो का, जिसका फुल फॉर्म है किस, जिसका नाम है E O S zero four, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे इन दोनों में कंफ्यूज, इन दोनों में एक सिमिलैरिटी है। इसको और इसको एक लॉन्च व्हीकल से छोड़ा गया था, जिस लॉन्च व्हीकल का नाम है P S L V C fifty two, P S L V C fifty two हो गया। अब इसको ये, ये किसके द्वारा बनाया गया था? इसरो के द्वारा। इसरो का ये 2022 का पहला मिशन है और अर्थ के बहुत चीज को बताएगा ये थ्रू रिमोट सेंसिंग, और इसका 10 साल समय है। और एक और है इंस्पायर सैट, इंस्पायर सैट वन, ये किसके द्वारा डेवलप किया? क्या भारत है सिर्फ? नहीं, भारत के अलावे यूएस, ताइवान और सिंगापुर, भारत, यूएस, ताइवान और सिंगापुर। और एक स्टूडेंट सैटेलाइट है जो अर्थ के ऑर्बिटल टेम्परेचर और आयनोस, आयनोस्फीयर को मेजर करेगा। समझ में आना? देखो, एक तो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है E O S zero four जो बिल्कुल इसरो का है, ठीक है। एक और है इंस्पायर सैट वन, इसमें भारत, यूएसए, ताइवान और सिंगापुर है। ये एक स्टूडेंट सैटेलाइट है और सन के चारों तरफ का टेम्परेचर वगैरह ये नहीं लेगा। उसके बाद परम प्रवेग तो हमने डिस्कस कर ही लिया था, और परम सिद्धि सबसे फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है। उसके बाद इजराइल ने एक बहुत एक सी डोम सिस्टम आपने जरूर सुना होगा, ये डिफेंस सिस्टम है, नेवल एयर डिफेंस सिस्टम, ठीक है ना। ये नेवी के लिए भी काम करेगी, एयर फोर्स के लिए भी काम करेगी। नासा ने अनाउंस किया है कि वो अपना ऑपरेशन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में 2031 से अपना ऑपरेशन क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे।
और एक बहुत यूनिक इंसिडेंट हुआ है जो कि जनरली नहीं होता है। बांग्लादेश और यूएसए, इन दोनों ने, इन दोनों के एयर फोर्स ने एक एक्सरसाइज क्या है, नाम रखा है कोप साउथ 2022। कहाँ पे हुआ? ढाका में हुआ, ठीक है। उसके अलावा इसरो का स्पेस सैटेलाइट है चंद्रयान 2, इसने डिटेक्ट किया है सोलर प्रोटॉन्स इवेंट। देखो चंद्रयान 2 से दो चीज हमें याद रखना है, इसने ऑर्गन फो-, 40 को खोजा है। उसके अलावा इसने बताया किसको डिटेक्ट किया, सोलर, सोलर प्रोटॉन इवेंट को पहली बार, ठीक है ना। Solar proton expose radiation hazard to humans, मतलब ऑब्वियसली रेडिएशन ह्यूमन के ऊपर फेंकता है और ये हजार्डस होता है ह्यूमन के लिए, ठीक है। अब क्या हुआ, लार्जेस्ट गैलेक्सी मिला है, हमेशा सबसे बड़ा लार्जेस्ट गैलेक्सी मिला है, क्या नाम है, एल्क्यूनियस, और ये सन से 240 बिलियन टाइम्स बड़ा है, ठीक है। उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के साइंटिस्ट ने बताया एक माउंटेन का डिस्कवर किया जिसका नाम है सुपर माउंटेन। ये अर्थ हिस्ट्री में दो बार बना, ये सब याद नहीं रखना है। ये हिमालयन रेंज से ऑलमोस्ट 3 टाइम्स ज़्यादा लंबा था। तो आप सिंपल पूछेगा सुपर माउंटेन की खोज की डिस्कवरी कि ऐसा कुछ माउंटेन था, इसका खोज किसने किया, ऑस्ट्रेलिया के साइंटिस्ट ने, ठीक है। भारत ने बोला कि फॉरेन ड्रोन हम नहीं मंगवाएँगे, हम अपने देश में ड्रोन मंगवाएँगे। उसके अलावा नासा का एक पार्कर सोलर प्रोब मिशन है, ये सोलर वगैरह के बारे में सब कुछ बताता है। इसने पहली बार क्या बताया है, वीनस का पिक्चर लिया, वीनस के सरफेस का पिक्चर लिया है। क्या, क्या है, पार्कर सोलर प्रोब मिशन, ये सोलर के लिए है, लेकिन पहली बार इसने वीनस का पिक्चर लिया है। उसके बाद इसरो ने डीकमीशन किया है एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट था जिसका नाम है इनसैट फोर बी। इसको, इसका 12 साल का टाइम पीरियड था, 2007 में छोड़ा गया था। एरियन 5 रॉकेट से इसको छोड़ा गया था, ठीक है। उसके अलावा इंडिया ने रिसीव किया है, अमेरिका की एक कंपनी है बोइंग, वो बना रही थी इंडिया के लिए एंटी सबमरीन वॉरफेयर, मतलब सबमरीन के खिलाफ एंटी सबमरीन वॉरफेयर। इसका नाम है aircraft P eighty one, warfare aircraft है, anti submarine warfare aircraft P eighty one, ये अमेरिका से बना रही है। इंडिया ने 8 का साइन किया था 2009 में और 2016 में बोला कि भाई 4 और दे दो। पश्चिम लहर वाला तो हमने डिस्कस कर ही लिया।
उसके अलावा अंडमान और निकोबार नेवल कमांड, इसने एक नेवल कमांड है अंडमान और निकोबार नेवल कमांड, इंडक्ट दो indigenously build advance light helicopter जिसका नाम है ध्रुव एम के थ्री, इसको क्या किया गया है, इंडक्ट किया है। अंडमान सिंपल पूछेगा कि ध्रुव एम के थ्री जो एडवांस, एडवांस है लाइट हेलीकॉप्टर है, किसने इंडक्ट किया है, तो अंडमान और निकोबार नेवल कमांड ने। रसिया, चाइना और, और ये किसके द्वारा कंस्ट्रक्ट किया गया है, हिंदुस्तान एरोनॉमिक, एरोनॉमिक्स लिमिटेड के द्वारा, ठीक है। रसिया की नेवी, चाइना की नेवी और ईरान की नेवी, इन्होंने तीनों ने नेवल एक्सरसाइज किया है जिसका नाम है चीरू टू क्यू ट्वेंटी टू, नहीं नहीं चीरो दो हज़ार बाईस, ठीक है। कहीं कहीं पे टू क्यू ट्वेंटी टू भी लिखा है, बस उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। नाटो का पार्टनर कंट्री है, उन्होंने एक मैरीटाइम एक्सरसाइज किया जिसका नाम है नेपच्यून स्ट्राइक, ठीक है ना, कहाँ पे, मेडिटेरेनियन सी में। नाटो का जो पार्टनर कंट्री है उसने कंडक्ट किया है एक मैरीटाइम एक्सरसाइज जिसका नाम है नेपच्यून स्ट्राइक 2022, कहाँ पे, मेडिटेरेनियन सी में। साउथ अफ्रीका ने पहला indigenous satellite constellation M D A sat इसको लॉन्च किया है, पूरा अफ्रीका में बना था और इसको लॉन्च करेगा SpaceX transport three mission on a Falcon nine rocket, ठीक है। इंडिया और रसिया की नेवी ने कंडक्ट किया है पैसेक्स एक्सरसाइज, कहाँ पे, अरेबियन सी में पैसेक्स एक्सरसाइज। और आपको पता है ना जीएसएलवी में एक, एक स्टेज है क्रायोजेनिक स्टेज, तो इसरो ने सक्सेसफुली टेस्ट किया है क्रायोजेनिक इंजन विकास को। क्यों? क्योंकि, अ, फॉर किस मिशन के लिए, गगनयान मिशन के लिए। गगनयान मिशन में क्या था कि इंडिया के पहले बार इंडियन ह्यूमन स्पेस, इंडियन तो पहले भी गए हैं लेकिन इंडियन अपने सैटेलाइट में पहली बार जाएँगे। और ये कहाँ से जाएँगे, Mahendragiri in Tamil Nadu. Quad countries के अलावा कुछ कंट्री ने मिलके एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर किया है जिसका नाम है सी ड्रैगन 2022। कौन कौन है क्वाड के अलावा? कनाडा और साउथ अफ्रीका और हो गया यही। नॉर्थ कोरिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है हुआसोंग 12। उसके बाद जानवी डेंगेटी, ये आंध्र प्रदेश की है, ये पहली इंडियन वुमेन बनी है जो कंप्लीट नासा की, to complete NASA international air और स्पेस प्रोग्राम को कंप्लीट की है। रशिया ने कंडक्ट किया है पहला first ever flight test of world heaviest super supersonic fighter aircraft जिसका नाम है white swan T U one sixty M bomber.
इजराइल ने कंडक्ट किया है successful test Arrow three anti ballistic missile system, Arrow three anti ballistic missile system, ठीक है। उसके अलावा 49 स्टारलिंक के सैटेलाइट है जिसको लॉन्च किया गया स्टारलिंक प्रोजेक्ट, ये याद नहीं रखना है। इंडिया ने क्या किया है, मॉरिशस के साथ एग्रीमेंट किया है कि वो इंडिया उसको क्या देगा, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर एम के थ्री देगा, एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर एम के थ्री देगा। चिली के साइंटिस्ट ने एक प्लैनेट खोजा है जो जुपिटर से 11 गुना बड़ा है। जुपिटर जो हमारा सबसे लार्जेस्ट है उससे 11 गुना बड़ा है, जिसका नाम उन्होंने रखा है पी सेंटूरी, और अर्थ से 325 लाइट ईयर अवे दूर है। पार्कर सोलर प्रोब मिशन तो हमने देखा ही है, ये बिकम द फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट जो कि सन के ऑर्बिट आउटर मिशन एटमॉस्फेयर गया। डीआरडीओ ने और इंडियन एयरफोर्स ने सक्सेसफुली टेस्ट किया है stand off anti anti tank missile from Pokhran, stand off stand off anti tank missile from Pokhran. उसके अलावा डीआरडीओ ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टोरपेडो। ये स्मार्ट है और सैंट, सैंट में डीआरडीओ और एयरफोर्स, डीआरडीओ ने क्या किया स्मार्ट और स्मार्ट प्लस इंडियन नेवी, ठीक है। मतलब डीआरडीओ किसके लिए, इंडियन नेवी के लिए, फ्रॉम बालासोर इन उड़ीसा। उसके अलावा नासा के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया एक एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, मतलब ये से बाहर है, जी से थ्री सिक्सटी सेवन बी। जो शुरुआत के कुछ प्लैनेट है ना, जैसे Mercury, Mars, Earth, Venus, Mercury, Venus, Earth, Mars, ये चारों तो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है, तो और बाकी है गैसियस, तो इनके बाहर मिला है एक जिसका नाम क्या रखा है, G seven three sixty seven B. Israel ने हैंड ओवर किया है एडवांस हेरॉन ड्रोन्स, ठीक है ना, इंडिया को, ताकि उसको लद्दाख सेक्टर में डिप्लॉय किया जा सके। इंडिया की प्राइवेट कंपनी है स्काई रूट एयर स्पेस, इन्होंने पहला रॉकेट विक्रम वन लॉन्च किया है इसरो के साथ मिलकर। उसके अलावा एक सरफेस टू सरफेस मिसाइल है जिसका नाम है प्रलय, इसको इसरो के द्वारा डेवलप किया है और एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड से उड़ीसा से क्या किया, टेस्ट फायर किया गया। अग्नि पी जो कि एक न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है, न्यूक्लियर ये क्या है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है ना, ये न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका नाम है अग्नि पी।
ठीक है। जापान क्या बना है? पहला डुअल मोड व्हीकल बना है जो रेलवे पे भी चलेगा, रोड पे भी चलेगा। नासा ने क्या बताया है? वर्ल्ड का लार्जेस्ट और most powerful telescope James Webb को छोड़ा गया, ये बात याद रखिएगा, from French Guiana via Ariane 5 rocket, ठीक है। उसके अलावा डीआरडीओ ने सक्सेसफुली कंडक्ट किया है flight test of indigenous high speed HEAT Abhyas, HEAT Abhyas, high speed expanded aerial target HEAT Abhyas from Chandipur in Orissa, ठीक है। उसके बाद साइकी मिशन है जो कि लॉन्च किया है नासा ने, किसके नाम पे? एस्ट्रॉयड साइकी के नाम से लोकेट। और साइकी कहाँ से इसके, इसके बीच लोकेट करता है? मार्स और जुपिटर। आपको पता है ना जनरली एस्ट्रॉयड वहीं पे प्रेजेंट है, ठीक है। उसके अलावा तीन चार क्वेश्चन और है, ठीक है, क्योंकि इसके बाद का हम लोग ऑलरेडी पिछले मैगजीन में जब हम जनवरी, सॉरी दिसंबर तक का डिस्कस कर रहे थे ना, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, या पिछले मैगजीन में सारा दिया हुआ। इंडिया ने लॉन्च किया पहला मैन्ड मिशन गगनयान, ये 2023 में करेगा, पहले 22 था। यूएस के स्पेस एजेंसी नासा है, उसने लॉन्च किया new x-ray mission, x-ray mission from Kennedy Space Center through Falcon 9 rocket that will detect the mysterious object जो यूनिवर्स में होगा उसको डिटेक्ट करेगा। इंडियन एयरफोर्स ने डिप्लॉय किया है पहला squadron of S four hundred missiles along the Indo Pak border in Punjab, ठीक है। इंडियन नेवी ने डिसकमीशन किया गया है आईएनएस कुर्की को, बहुत सर्विस किया था 32 साल तक, इसीलिए, ठीक है ना। तो चलिए इतना ही है इस वीडियो में, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करें, बजट और इकोनॉमी सर्वे डिस्कस करते हैं। चलिए thank you, thank you so much. आपको कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड तो आप इस नंबर पर मैसेज किया। बाकी हो गया इससे पहले का, इसके बाद जो भी है ना वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो रिपीट नहीं कराएंगे। चलिए thank you, thank you so much.